नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आज की बड़ी खबरों में, मुख्य समाचारों में आप तक पहुंचाएँगे। आसान नहीं है मोदी सरकार के लिए आगे की राह, नीतीश की पार्टी ने दिखाई लाल झंडी, दूसरी तरफ़ टीडीपी भी क्या समर्थन, वापसी यू टर्न मारने के मूड में जाने या इसी प्रकार की हर एक बड़ी खबर आगे शामिल की गई है। दोस्तों, आप लोग भी मानते हैं राहुल गांधी की कहीं भविष्यवाणी सच साबित होगी कि यह सरकार ज़्यादा दिन तक नहीं टिकने वाली है, सहयोगी ही बगावत करेंगे। तो आप एक लाइक वीडियो को कर सकते हैं, समर्थन दर्ज करवा सकते हैं। दोस्तों, पहली अपडेट की ओर बढ़ते हैं, जो ताज़ा बड़ी खबर आ रही है वह बताते चलें। एनडीए में घमासान मचा हुआ है दोस्तों, एक तरफ सीएम नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू, दूसरी तरफ आंध्र की टीडीपी, दोनों के बलबूते सरकार है। वहीं वक्फ संशोधन विधेयक पर भाजपा के लिए आगे की राह आसान नहीं दिख रही है। नीतीश कुमार की जेडीयू भी इस बिल से खुद को दूर करती दिखाई दे रही है। यही कारण है भाजपा की टेंशन बढ़ सकती है। आपको बताते चलें, चिराग पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पहले ही विधेयक पर सवाल पूछ चुकी है। वहीं टीडीपी भी यहां पर इस विधेयक पर सवाल उठा चुकी है। अब नीतीश कुमार ने यहां पर स्पष्ट तौर पर लाल झंडी दिखा दी है। आ रही है बड़ी खबर दोस्तों, हरियाणा में चुनाव की तारीखों में बदलाव करवाना चाहती है बीजेपी, क्या है डर, जानिए पूरी अपडेट। हरियाणा में विधानसभा चुनाव के लिए बिगुल बज चुका है और पार्टियां टिकट आवंटन को लेकर मंथन कर रही। ऐसे में हरियाणा भाजपा प्रदेश अध्यक्ष चुनाव आयोग को एक पत्र लिखे हैं। भाजपा अध्यक्ष मोहन लाल ने चुनाव आयोग को पत्र लिखकर वोटिंग की तारीख में बदलाव की मांग की है। जानकारी के अनुसार हरियाणा के भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से गुहार लगाई पत्र लिखकर यहां पे चुनाव की तारीखें आगे करने की गुजारिश की है। उन्होंने कहा कि एक तारीख को मतदान का दिन निर्धारित किया गया है, लेकिन लगातार छुट्टियां होने से वोटिंग फीसद में कमी देखने को मिलेगी। आपको दोस्तों बताते चले, यहाँ पर एक अक्टूबर को मतदान होना है दोस्तों सभी सीटों पर हरियाणा में। उन्होंने कहा कि 28 तारीख को शनिवार, 29 सितंबर को रविवार और 1 अक्टूबर को मतदान होगा, जबकि यहाँ पे 2 अक्टूबर को गांधी जयंती की छुट्टी है और 3 अक्टूबर को अग्रसेन जयंती का अवकाश। ऐसे में 6 दिन का लंबा वीकेंड होने के कारण लोग छुट्टियों पर जा सकते हैं। आपको बताते चलें दोस्तों, बीजेपी को डर है उसका वोटिंग परसेंटेज कम ना हो जाए, इसीलिए यहाँ पे बीजेपी एकदम से बौखलाई है। चुनाव आयोग तक को पत्र लिख के यहाँ पे तारीख बदलने की मांग की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ आपको बताते चलें, बीजेपी को डर सता रहा है कांग्रेस पार्टी की बढ़ती लोकप्रियता को लेकर भी। जी हाँ, अगर वोटिंग परसेंटेज कम होता है तो इसका सीधा नुकसान बीजेपी को ही होगा। एंटी इनकम्बेंसी बहुत है बीजेपी के प्रति लोगों में। हरियाणा में दोस्तों आप लोग किसकी सरकार बनते हुए देखते हैं, बीजेपी या कांग्रेस या फिर किसी अन्य दल की? दोस्तों जरूर लिखे कमेंट बॉक्स में। अगली खबर की ओर चलते हैं।
दोस्तों, बड़ा झटका बीजेपी को लगा है। यहाँ पे महाराष्ट्र में चुनाव होने हैं। चुनाव तारीखों की घोषणा किसी भी समय हो सकती है। राजघराने से ताल्लुक रखने वाले बीजेपी नेता ने बड़ा ऐलान किया। शरद पवार की पार्टी में होंगे शामिल। देवेंद्र फडणवीस के माने जाते हैं करीबी। कोल्हापुर के राजघराने से ताल्लुक रखने वाले भाजपा नेता समरजीत सिंह घाटगे यहाँ पे शरद पवार की पार्टी एनसीपी में शामिल होने का फैसला किए हैं। घाटगे ने यहाँ पे कोल्हापुर में एक बैठक में अपनी पार्टी नेताओं से सलाह मशविरा करने के बाद यह घोषणा की है। डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस के ये करीबी माने जाने वाले हैं। और अब दोस्तों आपको बताते चलें, घाटगे को एनसीपी शरद पवार गुट द्वारा कागल विधानसभा सीट से मैदान में उतारा जा सकता है, जो पहले ही उनसे चर्चा कर चुके हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, बीजेपी का साथ छोड़ दिया है और महाविकास अघाड़ी के साथ एक ताकतवर नेता शामिल हुए हैं महाराष्ट्र में। राहुल गांधी आज दोस्तों पहुँचने वाले हैं उत्तर प्रदेश के प्रयागराज। जी हां, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी प्रयागराज में इलाहाबाद मेडिकल एसोसिएशन के प्रेक्षागृह में संविधान सम्मान सम्मेलन में शामिल होंगे। कार्यक्रम में राहुल गांधी को मुक्त मुख्य अतिथि के तौर पर आमंत्रित किया गया है, जिसमें देश भर से वक्ता शामिल होंगे और संविधान पर वे अपने अपने विचार भी रखेंगे। कार्यक्रम का आयोजन उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने किया है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष जो अजय राय हैं, उन्होंने कार्यक्रम के बारे में बहुत ही जानकारी दी और बताया कि मोदी सरकार लगातार संविधान विरोधी काम कर रही है, संविधान खिलाफ काम कर रही है और हम संविधान को बचाने के लिए मैदान में उतरे हैं। इस संबंध में राहुल गांधी आज यहाँ प्रयागराज पहुंचेंगे और नागरिक समाज से बात करेंगे। यहाँ कार्यक्रम में सभी विचारधाराओं के बुद्धिजीवी लोग भाग लेंगे। दोस्तों आपको बताते चलें, अजय राय ने बताया कि पिछले लोकसभा चुनाव के दौरान लखनऊ में संविधान बचाने को लेकर भी एक कार्यक्रम हुआ था। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए ये दूसरा कार्यक्रम प्रयागराज में आयोजित होने जा रहा है। दोस्तों आपको बताते चलें, राहुल गांधी करीब चार बजे हवाई अड्डे पर उतरेंगे और साढ़े चार बजे कार्यक्रम में शामिल होंगे। तो दूसरी तरफ भूपेंद्र सिंह हुड्डा के लिए राह आसान नहीं होने वाली। भले ही दोस्तों हरियाणा में प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने बैठक में सर्वसम्मति से एक लाइन का प्रस्ताव पास किया हो कि हाईकमान का निर्णय सभी को मान्य होगा, लेकिन कुमारी सैलजा ने भी कर दी है मुख्यमंत्री पद पर दावेदारी। दोस्तों हरियाणा विधानसभा चुनाव के ऐलान के बाद कांग्रेस पार्टी पूरे दम के साथ मैदान में उतरने वाली है। हरियाणा में हुड्डा कांग्रेस की तरफ से सीएम पद के सबसे बड़े दावेदारों में से एक हैं, लेकिन अब उनकी ही पार्टी के नेता कुमारी सैलजा ने इस पद पर दावेदारी ठोक दी है।
उन्होंने कहा कि हरियाणा के मुख्यमंत्री पद की दौड़ में वह हैं और क्यों नहीं होंगी। कुमारी सैलजा ने कहा कि व्यक्तिगत और सामुदायिक स्तर पर लोगों की महत्वाकांक्षाएं होती हैं और वो राज्य स्तर पर काम करना चाहती हैं। दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पर यह बड़ी खबर निकल के आई है। कुमारी सैलजा ने भी दावा ठोक दिया है सीएम उम्मीदवारी के लिए। यहाँ पे अपनी उम्मीदवारी भी उन्होंने कहा क्यों ना की जाए। ये दोस्तों हरियाणा के सीएम बनना चाहती हैं कुमारी सैलजा, ये बड़ी खबर निकल के आई है। ताज़ा बड़ी खबर दोस्तों निकल के आ रही है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के मामले पर बीते दिन सुनवाई हुई, लेकिन सुनवाई दोस्तों यहाँ पर आकर रुक गई कि अरविंद केजरीवाल को जमानत नहीं मिल पाएगी। सीबीआई ने और वक्त मांगा दोस्तों यहाँ पर स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने के लिए और 5 सितंबर को तारीख दी गई। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पे ताज़ा जानकारी आई है, सीबीआई ने राउज एवेन्यू कोर्ट में बताया कि सीएम केजरीवाल के खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए एलजी बीके सक्सेना ने मंजूरी दे दी है। दिल्ली शराब नीति मामले में सीएम केजरीवाल की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। कथित शराब घोटाला मामले में केजरीवाल के खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए सीबीआई ने दिल्ली के उपराज्यपाल बीके सक्सेना से मंजूरी ले ली है। सीबीआई ने विशेष न्यायाधीश कावेरी बावेजा की राउज एवेन्यू अदालत में अभियोजन मंजूरी जमा की है। अब मामले की अगली सुनवाई दोस्तों 27 अगस्त मंगलवार को होगी। मार्च से न्यायिक हिरासत में है सीएम केजरीवाल। देख सकते हैं दोस्तों एलजी का अहम रोल है इसमें और एलजी ने मंजूरी भी दे दी है दोस्तों और इसकी लिखित परमिशन दाखिल कर दी गई कोर्ट में। ईडी मामले में सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल चुकी, लेकिन सीबीआई का मामला अभी दोस्तों जमानत नहीं मिली है, जिसके चलते बाहर नहीं आ पाए सीएम केजरीवाल। और इस पूरे मामले में दोस्तों जैसे ही ये खबर सामने आई, आम आदमी पार्टी ज़बरदस्त तरीके से एलजी पे भड़क उठी है। यहाँ पे सीधे तौर पर मिली भगत का आरोप लगा रही है आम आदमी पार्टी। दोस्तों ये थी आज की सभी बड़ी खबरें और मुख्य समाचार। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों एक लाइक एक शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।